हावरे से राची जाने वाली बंदे भारक का एक वीडियो इंटरनेट पर चोड़ चका विश्य बन गया द्रसल स्ट्रेन के एक कोच में वेटर ने गलती थे बज़र्ग यातरी को नौन विज़ फूट सर्व कर दिया यातरी को जब इसका पता चला तो वे भड़क गया और उसने वेटर को दो थपड़ ज़र दिये इसके बाद कोच में मौजूद यातरी वेटर के लिए खड़े हो गये और बुज़ग को उससे माफी मांगने के लिए कहने लगे इसको लेकर मामला गर्मा गया और उन्हीं में से एक यात्री ने इस पूरी खटना का वीडियो शोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया जिसके बाद मामला बहस का मुद्दा बन गया जी हाँ वाइरल वीडियो में देखा जा सकता है कि ट्रेन के कोच में खूब हला हो रहा है बलकि शांती से बात कर लेनी चाहिए थी जबकि अंकल अपनी बात पर डटे रहते हैं हालकि अंत्मेव यात्रियों के दवाव में वेटर से माफी मांगते भी दिखाई देते हैं असल में ये वीडियो एक्स यूजर एदरेट इट्स मी कुनाल 07 ने 27 जुलाई को शेर किया उन्होंने दावा किया था कि वन्दे भारत पे गलती से नौन वेज़ फूड एक बुज़र्ग को परूस दिया गया उन्होंने दिशा नर्देश नहीं देखे और खाना खाने लगे इशा कहारी होने के नाते उन्हें एहसास हुआ किसका स्वाद मासा हारी भोचन जैसा लग रहा है ऐसे में वे आग बबूला हो गए और वेटर को दो थपड जड़ दिये वे घटना 26 जुलाई को हावणा से राची जा रही वन्दे भारत ट्रेन में हुए दरसल ये दोनों वेडियो माइक्रो ब्लॉगिंग साइट एक्सपर एड़रेट घर के कलेश नाम के हैंडल से 29 जुलाई को पोस्ट की गई उन्होंने के अप्शन में बताया पैसेंजर और वेटर के बीच वन्दे भारत में कलैश हुआ दरसल वेटर ने गलती से यात्री को नॉन वेजटेरियन खाना परूस दिया और इस पोस्ट को अब तक 8000 से जादा लोग सेकड़ो लाइक्स कर चुके आता जाने कितने लाइक्स इसे मिल चुके कितने कमेंट्स इस पर आ चुके साती तमाम यूजर्स ने अपने प्रतिक्रिया दी एक शक्स ने लिखा माना नहीं चाहिए था दूसरे ने लिखा ये बड़ी गलती है ऐसी गलतिया नहीं होनी चाहिए हाला कि तमाम यूजर्स ने कहा कि मानने की जरुवत नहीं ती शांती से समझाया भी जा सकता था विला आप क्या कुछ कहेंगे इस माइरल वीडियो पर आप अपनी राइज जरूर दे 100 News की रिपोर्ट